नमस्कार गाइस, कैसे हैं? Welcome you all once again. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके ऑनलाइन लेक्चर सीरीज़ में। जैसा कि आप सभी को पता है, बीएससी पार्ट सेकंड के लिए हमने phenols स्टार्ट किए हुए हैं। तो जो पिछले वीडियोस थे उसमें हमने देखा था, इंट्रोडक्शन देखा था phenols का, क्लासिफिकेशन और उनके नॉमेनक्लेचर देखे थे कि हम किस तरह से उनका नामकरण करते हैं। ठीक है, कल के जो पिछला जो वीडियो था उसमें हमने देखा था कि हम कैसे phenols को प्रिपेयर करेंगे। तो हमारा क्या चल रहा था टॉपिक, हमारा टॉपिक चल रहा था प्रिपरेशन ऑफ phenols। Phenol के को बनाने की विधियाँ चल रही थी, फिनॉल को बनाने की विधियाँ। उसमें हमने कई सारे प्रोसेसेस पढ़ लिए थे। जो कल हमने पिछले वीडियो में जो हमने प्रोसेसेस पढ़े थे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, जिसमें हमने क्या पढ़ा था, राशिंग प्रोसेस, डाउ प्रोसेस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछे जाते हैं राशिंग प्रोसेस और डाउ प्रोसेस। आप अच्छे से कीजिएगा उनको, आपको उनका मैकेनिज्म डाउ प्रोसेस जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका मैकेनिज्म पता होना चाहिए। इसके अलावा क्यूमिन वो भी एक इंपॉर्टेंट था, डाई एजो सॉल्ट, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट रिएक्शंस थे कल जो हमें इंपॉर्टेंट प्रिपरेशन थे वो हम पिछले लेक्चर में कर चुके हैं। ठीक है, एक दो प्रिपरेशन मेथड्स और बचे हुए हैं वो हम करा देते हैं, इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट फिर भी आपको करा देते हैं। ठीक है, अब हम देखने वाले हैं, हमने कल बहुत सारे प्रोसेसेस देखे थे जिसमें हमने क्यूमिन से किया था और किससे किया था, डाइएजोनियम सॉल्ट से किया था, एराइल सल्फोनिक अम्ल से किया था हमने phenols का प्रिपरेशन। ठीक है, आज हम देखने वाले हैं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से फिनॉल का प्रिपरेशन, कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से हम फिनॉल कैसे प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का यूज़ करके। तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, हेलो एरीन्स का यूज़ करते हैं। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ क्या यूज़ करते हैं, हेलो एरीन्स। और पहले सबसे पहले रिएक्शन हेलो एरीन्स के साथ स्टार्ट होती है। जो हमारी हेलो एरीन्स होती हैं, आ, नया वर्ड तो नहीं है, कल भी कई बार हेलो एरीन्स का वर्ड यूज़ हुआ था पिछले लेक्चर में। ठीक है, तो हेलो एरीन्स की रिएक्शन सबसे पहले हम O2 के साथ कराते हैं। तो जब हम O2 के साथ, सॉरी, हेलो एरीन्स जो हैं उनकी रिएक्शन सबसे पहले हम किसके साथ कराते हैं, मैग्नीशियम के साथ कराते हैं ईथर की प्रेजेंस में। यानी कि ये रिएक्शन अगर आपको याद हो तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की प्रिपरेशन में यूज होता है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कैसे बनाए जाते हैं, जब एल्काइल या एराइल हैलाइड को मैग्नीशियम के साथ ईथर की प्रेजेंस में गर्म करते हैं तो क्या फॉर्म होते हैं, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट फॉर्म होते हैं। और फिर उसकी रिएक्शन हम किससे कराते हैं, O2 के साथ कराते हैं। और फर्दर रिएक्शन या फर्दर एसिड हाइड्रोलिसिस कराने पर, अम्लीय जल अपघटन कराने पर हमको क्या प्राप्त हो जाता है, फाइनली हमारा फिनॉल प्राप्त हो जाता है। ये इतनी टफ रिएक्शन नहीं है, बहुत आसान रिएक्शन। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं क्या होती है, हेलो एरीन। तो हेलो एरीन की मैग्नीशियम के साथ ईथर की उपस्थिति में बने, ईथर की उपस्थिति में बने, क्या बनेगा? Aryl magnesium aryl magnesium bromide bromide की अभिक्रिया, एरिल मैग्नीशियम ब्रोमाइड की अभिक्रिया एच न्यू की उपस्थिति में, एच न्यू मतलब प्रकाश की उपस्थिति में O2 से कराने पर प्राप्त उत्पाद का जल अपघटन, प्राप्त उत्पाद का जल अपघटन करने से क्या प्राप्त होता है? फिनॉल प्राप्त होता है, फिनॉल प्राप्त होता है। यानी हम क्या रिएक्शन कराएँगे यहाँ पर? ये होगा हमारे पास कोई हेलो एरीन होगा, हेलो एरीन मतलब एराइल ग्रुप और उस पर कोई हेलोजन जुड़ा हुआ होगा, कुछ भी हो सकता है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, कुछ भी हो सकता है। जब हम इसकी रिएक्शन किसके साथ कराएँगे? मैग्नीशियम के साथ कराएँगे, किसकी प्रेजेंस में? ईथर की प्रेजेंस में हीट करेंगे तो क्या प्राप्त होगा? ये जो मैग्नीशियम है, धातु है, ये कौन से फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू जाकर यहाँ पर इंजर्ट हो जाता है मैं एराइल और एक्स के बॉन्ड में, इसको बोलते हैं S E T, single electron transfer mechanism. ये जब हम आप पढ़ेंगे ना कार्ब धात्विक यौगिक थर्ड ईयर में जाके, तब वहाँ देखेंगे कि ये कैसे प्रिपेयर होता है इसका मैकेनिज्म, ठीक है। इसको बोलते हैं सिंगल इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर मैकेनिज्म। वहाँ पर रेडिकल बनता है, उससे बनता है। तो यहाँ पर क्या होगा, मैग्नीशियम जाएगा और कार्बन और हेलोजन के बीच जो बॉन्ड है उसमें इंजर्ट हो जाएगा, यानी मैग्नीशियम और यहाँ पर जुड़ जाएगा हेलोजन। क्या बन गया ये? ये बन गया एराइल मैग्नीशियम हैलाइड। यही तो है हमारा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ये बन गया हमारा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। बहुत अब तो आगे रिएक्शन बहुत ही आसान है। इसकी रिएक्शन हम कराएँगे one by two O two से, हाफ ओ टू से, यानी केवल एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल। किसकी प्रेजेंस में? एच न्यू की प्रेजेंस में। एच न्यू की प्रेजेंस में जो भी रिएक्शन होती है वो किसके थ्रू जाती हैं? रेडिकल के थ्रू जाती हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एच न्यू की प्रेजेंस में अगर एच न्यू लिखा हुआ हो रिएक्शन के ऊपर तो इसका मतलब वहाँ रेडिकल बनेगा, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जाएगा और यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा मैग्नीशियम और कार्बन के बीच में। ये जो बॉन्ड है मैग्नीशियम और कार्बन के बीच में जाकर इंजर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं ये बॉन्ड कैसा होता है, पोलर होता है। मैग्नीशियम है डेल्टा पॉजिटिव और ये कार्बन कैसा होगा, डेल्टा नेगेटिव। या ये पॉजिटिव की फॉर्म में अलग हो जाएगा और ये पूरा का पूरा ग्रुप नेगेटिव की फॉर्म में अलग हो जाएगा। तो पोलर बॉन्ड है तो ऑक्सीजन जाएगा इस पोलर बॉन्ड में जाकर इंजर्ट हो जाता है, घुस जाता है। तो क्या बनेगा हमारे पास? हमारे पास बनेगा ये O M G X ये बना हमारे पास। अब ये पॉजिटिव और ये कैसा रहेगा? नेगेटिव रहेगा। अब क्या कराना है हमको? अब तो बस क्या कराना है, इसका अम्लीय जल अपघटन कराना है H plus H two O अम्लीय जल अपघटन कराएँगे, वाटर के साथ रिएक्शन कराएँगे तो क्या हो जाएगा यहाँ से, क्या हो जाएगा? O माइनस एच प्लस के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा? O माइनस एच प्लस के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा? ये बना लेगा ओ OH। यही तो है हमारा क्या, फिनॉल। प्लस क्या मिलेगा? मैग्नीशियम एच है और ओ OH के साथ बॉन्ड बना लेगा, क्या बन जाएगा? M G O H X. क्या बन जाएगा? M G O H X. इस तरह से हम फिनॉल की प्रिपरेशन करते हैं किससे? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का यूज़ करके। वो कोई बहुत टफ मैकेनिज्म नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, सिंपल सा रिएक्शन है, जल्दी से नोट कीजिए। चलिए आगे चलते हैं। जो लास्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन है वो है वो है किससे प्रिपेयर करेंगे अब हम? सैलिसिलिक अम्ल से। किससे? सैलिसिलिक अम्ल से फिनॉल की प्रिपरेशन। अगली प्रिपरेशन क्या है हमारी? सैलिसिलिक अम्ल से। सैलिसिलिक अम्ल जो होता है उससे हम करेंगे फिनॉल की प्रिपरेशन। तो कैसे करेंगे हम सैलिसिलिक अम्ल से फिनॉल की प्रिपरेशन? तो क्या होता है कि ये जो सैलिसिलिक अम्ल होता है इसमें फिनॉल ग्रुप ऑलरेडी जुड़ा होता है, या ये कह दें कि ये क्या होता है, फिनोलिक एसिड होता है। इसलिए इसको जब हम किसके साथ गर्म करते हैं, सोडा लाइम के साथ गर्म करते हैं, तो क्या हो जाता है, यहाँ से डीकार्बोक्सिलेशन हो जाता है। डीकार्बोक्सिलेशन मतलब ये है ओ OH और यहाँ पर जुड़ा होता है C double bond O O H. ये क्या है हमारा, यही है सैलिसिलिक एसिड। क्या है ये हमारा? Salicylic acid. तो ये क्या है, एक फिनोलिक एसिड ही तो है। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको हम हीट करते हैं किसके साथ, सोडा लाइम के साथ। सोडा लाइम के साथ। ये, ये है हमारा क्या, सोडा लाइम। जब इसको सोडा लाइम के साथ गर्म करते हैं तो यहाँ से क्या हो जाती है, डीकार्बोक्सिलेशन हो जाती है, डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन हो जाती है। ये पढ़ी होगी आपने ट्वेल्थ में। डीकार्बोक्सिलेशन मतलब यहाँ से सी ओ टू गैस जो है वो बाहर निकलती है। कौन बाहर निकलती है? सी ओ टू गैस। और यहाँ पर क्या है हमारे पास, एन ए ओ एच। तो क्या निकलता है एक्चुअल में, C O, C O O minus, और यहाँ से क्या निकलता है, एन ए, एन ए है, एन ए ओ एच है। दो मोल्स लिए जाते हैं यहाँ पर एन ए ओ एच के। कितने मोल लिए जाते हैं, दो मोल लिए जाते हैं। तो यहाँ पर निकलता क्या है बाहर, यहाँ पर हमारे पास निकलता है सोडियम कार्बोनेट। तो यहाँ पर रिएक्शन जो होगी उसमें क्या बनता है, यहाँ पर बनता है हमारे पास Sodium, sorry, phenol plus sodium carbonate बनता है। और यहाँ पर फिनॉल नहीं, पहले क्या बनता है? Sodium O minus N A plus, phenoxide ion बनता है। क्या बनता है पहले? फिनोक्साइड आयन का सोडियम सॉल्ट बनता है, ठीक है। फिर ये क्या करता है? ये H plus H two O, यानी कि अम्ल की प्रेजेंस में इसका वर्कअप कराया जाता है। इसको जब भी कहीं पर H plus H two लिखा हो एंड प्रेस उसमें, उसको बोलते हैं वर्कअप। क्या करा रहे हैं हम एंड में? वर्कअप करा रहे हैं, तो इसको वर्कअप कहा जाता है केमिस्ट्री की लैंग्वेज में। तो यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा ओ एच। क्या मिल गया हमको हमारा? ओ एच। ओ एच क्या है हमारा यहाँ पर? फिनॉल है। ओ एच क्या है यहाँ पर? फिनॉल है। तो इस तरह हम सैलिसिलिक अम्ल से फिनॉल को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो हमारी कुछ विधियां थी फिनॉल के प्रिपरेशन की, वो पूरी हो चुकी हैं। इतनी ही विधि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि फिनॉल में क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, फिनॉल के गुण देखेंगे, ठीक है। चलिए वही देखते हैं, विदाउट वेस्टिंग टाइम जल्दी जल्दी कंप्लीट करते हैं इसे। फिनॉल के गुण, प्रिपरेशन मेथड्स खत्म हुए, इंपॉर्टेंट जितने भी थे उन सबके मैकेनिज्म करा दिए गए हैं आपको, ठीक है। जो लास्ट लेक्चर में आपने पढ़े थे वो सारे इंपॉर्टेंट्स थे। अब क्या देखेंगे हम? Phenols के, फिनॉल के सबसे पहले हम देखेंगे भौतिक गुणों की बात करेंगे कि क्या-क्या भौतिक गुण होते हैं इसमें, phenols कैसे होते हैं, क्या होते हैं और क्या-क्या रिएक्शंस देते हैं, वो सब देखेंगे, ठीक है। तो पहली जो फिजिकल प्रॉपर्टीज है वो है कि जो phenols होते हैं या शुद्ध फिनॉल जो होते हैं, शुद्ध अवस्था में जब फिनॉल क्या हो, शुद्ध हो, तो शुद्ध फिनॉल क्या होते हैं, फिनॉल अगर द्रव अवस्था में है तो कैसे द्रव होते हैं, रंगहीन द्रव, या अगर ठोस अवस्था में तो कैसे होते हैं, क्रिस्टलीय ठोस होते हैं, ठीक है, क्रिस्टलीय ठोस होते हैं। दूसरा अगर हम देखें कि phenols ये क्योंकि एरोमेटिक है, कैसे हैं, एरोमेटिक हैं, तो एरोमेटिक जो यौगिक होते हैं उनमें एक अलग तरह की स्मेल होती है, उनकी एक तीक्ष्ण स्मेल होती है, लाक्षणिक स्मेल। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि फिनॉल में, फिनॉल, फिनॉल में लाक्षणिक गंध पाई जाती है। एक अजीब सी स्मेल होती है जो एरोमेटिक यौगिकों में होती है, फिर उससे हम पहचान सकते हैं इस स्मेल से कि ये फिनॉल है, ठीक है। ज़्यादातर phenols जो होते हैं उनमें होती है लाक्षणिक गंध, ठीक है। अगला देखें, ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, तो वायु के संपर्क में आने पर ये कैसे हो जाते हैं, रिएक्टिव होते हैं, इसलिए तो वायु के संपर्क में आने पर कैसे हो जाते हैं, ये लाल गुलाबी रंग के हो जाते हैं, हो जाते हैं।
ठीक है, कैसे हो जाते हैं? लाल गुलाबी रंग के हो जाते हैं। phenols मतलब केवल फिनॉल ही नहीं आएगा, इसमें phenols के डेरिवेटिव्स भी आते हैं। ठीक है, तो ये होते हैं। इनका अगर क्वथनांक देखा जाए तो इनका जो क्वथनांक है वो उच्च होता है, क्योंकि इनमें क्या पाई जाती है? इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। क्या पाई जाती है? इंटरमोलिकुलर। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अंतराण्विक हाइड्रोजन बंधन के कारण इनके क्वथनांक कैसे होते हैं? उच्च होते हैं। हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे होगी भाई? जैसे फिनॉल है, जब हमने फिनॉल लिया तो उसमें केवल एक यही मॉलिक्यूल तो नहीं होगा, है ना, दूसरा फिनॉल भी तो होगा यहाँ पर, दूसरा फिनॉल भी तो होगा, इससे भी तो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ये भी तो ऑक्सीजन है, इससे भी तो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। ये बॉन्ड कैसा होता है? पोलर होता है, delta minus delta plus, delta minus delta plus. तो यहाँ पर क्या होगी? इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ऐसे बहुत सारे मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़े हुए होंगे, इसलिए इनके जो क्वथनांक होते हैं वो नॉर्मली क्या होते हैं? हाई होते हैं। अगर इनकी तुलना हेलो एरीन से की जाए, किससे की जाए? हेलो एरीन्स या हाइड्रोकार्बन से की जाए, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से, तो इनके जो क्वथनांक होते हैं वो इनके कंपैरिजन में क्या होते हैं? उच्च होते हैं। ठीक है, अगर इनकी, इनकी प्रकृति के बारे में बात की जाए तो ये कैसे होते हैं? अम्लीय प्रकृति के होते हैं। कैसे होते हैं? अम्लीय प्रकृति के होते हैं, यानी कि इनका ये जो OH बॉन्ड है ये बहुत ज़्यादा पोलर होता है, ये H plus त्यागते हैं, तो यानी कि अम्लीय नेचर शो करते हैं, जैसे अल्कोहल। लेकिन अल्कोहल जो थे वो बहुत दुर्बल अम्लीय थे, ये उनकी कंपैरिजन में, अल्कोहल की कंपैरिजन में क्या होते हैं? स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं। तो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। कैसे होते हैं? अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और ये क्या कर देते हैं? ये नीले लिटमस को क्या कर देते हैं? लाल कर देते हैं, यानी कि इनमें हल्की सी एसिडिक नेचर होती है, इनमें हल्की सी क्या होती है? acidic nature होती है। ठीक है, अगर इनकी टॉक्सिसिटी के बारे में किया जाए तो ये कैसे होते हैं? फिनॉल की कैसी होती है? ये एंटीसेप्टिक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। कैसे होते हैं ये? एंटीसेप्टिक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं, यानी कि इनकी टॉक्सिसिटी बहुत नहीं होती, मतलब विषैले नहीं होते। तो ये कह दूं मैं कि ये कैसे होते हैं? अविषैले, यानी कि इनमें क्या कहते हैं अविषैले, जैसे टॉक्सिक यानी कि किसी को जला दें ऐसा कुछ नेचर नहीं होता, अविषैले होते हैं। कैसे होते हैं? अविषैले होते हैं। और इनका उपयोग किसके रूप में किया जाता है? इनका उपयोग किसके रूप में? एंटीसेप्टिक जो होते हैं ना, एंटीसेप्टिक के रूप में किया जा सकता है।
यानी इनको एंटीसेप्टिक के रूप में भी हम यूज करते हैं। ठीक है, तो ये थे कुछ फिनॉल की फिजिकल प्रॉपर्टीज। क्या थी? फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं। ठीक है, क्योंकि इनमें क्या होता है, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो इनके जो क्वथनांक होते हैं, क्वथनांक क्वथनांक सिर्फ क्वथनांक ही नहीं बल्कि क्वथनांक एवं यहाँ लिखो गलनांक क्या होते हैं, उच्च होते हैं, दोनों ही उच्च हो जाते हैं, क्वथनांक भी और गलनांक भी, क्योंकि इंटरमोलिकुलर क्या पाई जा रही है इनमें, इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है, अंतराण्विक हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये थे इनके फिजिकल प्रॉपर्टीज, जल्दी से नोट कीजिए, फिर इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज देखते हैं, रासायनिक गुण। कोशिश करेंगे कि फिनॉल जल्द से जल्द खत्म हो जाए, तीसरा लेक्चर है ना, कोशिश करेंगे कि छः या सात लेक्चर के अंदर ये खत्म हो जाए और हो ही जाएगा। अभी हमने देखे थे भौतिक गुण, अब हम देखेंगे phenols के रासायनिक गुण, केमिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे, कैसी रिएक्शंस देते हैं, क्या होते हैं, कैसे होते हैं। लेकिन उससे पहले हम फिनॉल के अम्लीय प्रकृति के बारे में चर्चा करेंगे। तो हम बात करेंगे सबसे पहले रासायनिक गुणों में फिनॉल की अम्लीय प्रकृति यानी acidic nature of phenols. सबसे पहले हम बात करेंगे फिनॉल की अम्लीय प्रकृति की, acidic nature of phenols. तो ये phenols acidic nature क्यों प्रदर्शित करते हैं? जैसे अगर आपको याद हो एल्कोहल्स में भी हमने बताया था, phenols क्या होते हैं, ये होते हैं ना, ठीक है, क्या करते हैं ये अम्लीय प्रकृति प्रदर्शित करते हैं, यानी कि क्या करेंगे, अम्लीय प्रकृति प्रदर्शित करेंगे, इसका मतलब ये क्या देंगे, ये देंगे हमारे पास H plus ion, और क्या बना देते हैं यहाँ पर, ये बना देते हैं फिनॉक्साइड आयन। फिनॉक्साइड आयन बन गया और क्या दे दिया, H plus, इसको बोलते हैं फिनॉक्साइड आयन। ठीक है, फिनॉक्साइड आयन। अगर अम्लीय प्रकृति शो करेंगे तो ऐसे ही तो करेंगे, H plus दे देंगे और क्या बन जाएगा, O minus. अगर आपने देखा हो तो अल्कोहल में भी बताया था हमने कि क्या बताया था अल्कोहल में, कि ये जो बॉन्ड होता है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का, ये पोलर होता है, ये ऑक्सीजन होता है डेल्टा नेगेटिव डेल्टा पॉजिटिव, इसलिए ये H plus को त्याग देता है, है ना। लेकिन ये कैसा अम्ल था, बहुत दुर्बल अम्ल है। क्या है, बहुत दुर्बल अम्ल है। जबकि फिनॉल के, फिनॉल की कंपैरिजन की जाए अल्कोहल से तो phenols बहुत ज़्यादा अम्लीय होते हैं अल्कोहल्स की कंपैरिजन में। phenols बहुत ज़्यादा अम्लीय होते हैं फिनॉल अल्कोहल की कंपैरिजन में। जैसे कि अगर हम ऑर्डर देखें, अगर हम कंपैरिजन करें ऑर्डर्स का, आ, क्या कहते हैं, acidic नेचर का कंपैरिजन करें तो सबसे ये acidic नेचर प्रदर्शित करते हैं, एसिड नहीं है। इनको एसिड में मत गिनने लग जाना भाई कि आप जैसे H C L acetic acid होता है, इनको भी क्या कर दो आप एसिड एसिड बना दो, ये भी एसिड है। ये एसिड नहीं है, acidic नेचर प्रदर्शित करते हैं। यानी कुछ रिएक्शंस ऐसे देते हैं जिनमें ये acidic नेचर शो करते हैं, एच प्लस देते हैं, ठीक है। तो अगर कार्बोक्सिलिक एक तरफ है हमारे पास कार्बोक्सिलिक अम्ल, क्या है? कार्बोक्सिलिक अम्ल है हमारे पास, है फिनॉल है हमारे पास, है जल और हमारे पास है अल्कोहल। हम तो जानते ही हैं भाई कि अल्कोहल बहुत दुर्बल अम्ल होते हैं, जल ज़्यादा एसिडिक होता है, यानी जल आसानी से H plus दे देता है, और जल के कंपैरिजन में फिनॉल जो है वो और ज़्यादा एसिडिक होते हैं, यानी कि जल के कंपैरिजन में ज़्यादा जल्दी H plus ion देते हैं। और सबसे ज़्यादा कौन है? कार्बोक्सिलिक अम्ल, क्योंकि ये तो भाई अम्ल ही हैं, ये तो प्योर अम्ल हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या है? ये तो अम्ल है, इनका तो काम ही है H plus देना, ये तो खुद नाम में भी लिखा हुआ है अम्ल। लेकिन इनके कंपैरिजन में फिनॉल क्या होते हैं? बहुत दुर्बल होते हैं। अगर कार्बोक्सिलिक अम्ल जो कि एक्चुअल में अम्ल है उनसे कंपैरिजन किया जाए तो ये ऑब्वियसली दुर्बल ही होंगे, क्योंकि ये खुद अम्ल थोड़ी ना, ये अम्लीय नेचर प्रदर्शित कर रहे हैं। तो जो इनकी एसिडिटी का ऑर्डर होता है वो कुछ ऐसा होता है। ये क्या है? अम्लीयता का क्रम, अम्लीयता का क्रम है, यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्ल सबसे ज़्यादा एसिडिक होते हैं, फिनॉल, जल और अल्कोहल। अब ऐसा क्या है, अगर इनकी अल्कोहल जो पिछले चैप्टर में हमने पढ़े थे उनसे कंपैरिजन किए जाएं तो ये तो फिनॉल जो है बहुत ज़्यादा एसिडिक हैं अल्कोहल से, ऐसा क्यों? इनका एसिडिक, इसमें भी तो OH ग्रुप है, अल्कोहल में भी तो OH ग्रुप था, तो फिर ये बराबर, लगभग बराबर अम्लीयता के होने चाहिए, लेकिन यहाँ तो फिनॉल बहुत ज़्यादा अम्लीय हैं। ऐसा क्या है इसके अंदर जो इनको इतना ज़्यादा अम्लीय बना रहा है, क्या है? तो हम जानते हैं, जैसा कि हमने पढ़ा था, मैं इसे मिटा दूं, मुझे बोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। क्यों ये इतने अम्लीय हैं भाई? अगर इसके बारे में बात करें फिनॉल के बारे में, तो ये जब हमने बंधन और इसमें क्या पढ़ी थी, बॉन्डिंग एंड स्ट्रक्चर देखा था फिनॉल का, तो हमने बताया था कि ये जो लोन पेयर हैं, ये जो लोन पेयर हैं, ये जो ऑक्सीजन है, कौन सा प्रभाव प्रदर्शित करता है? प्लस एम, या इसी को बोलते हैं हम प्लस आर. प्लस एम और प्लस are दोनों सेम ही है। तो ये क्या करता है? मेसोमेरिक प्रभाव प्रदर्शित करता है, यानी कि मीजोमेरिक प्रभाव प्रदर्शित करता है, यानी कि ये जो लोन पेयर है ये क्या रहता है? रिंग में डीलोकलाइज रहता है। रिंग लोन पेयर यानी किसकी तरफ ढकेलता है ये ओ, ये रिंग की तरफ, यानी रिंग में इलेक्ट्रॉनों को धकेलता है, अपने लोन पेयर को धकेलता है। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये किसकी वजह से? अनुनाद की वजह से बहुत ज़्यादा स्थायी होती है ना। पढ़ बताया था मैंने स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग में कि यहाँ पर क्या होता है, रेजोनेंस होता है। ये लोन पेयर कंजुगेशन में है रिंग के अंदर, जिसकी वजह से ये ऑलरेडी बहुत स्थायी है। अगर ये स्थायी है, यही तो मैंने बोला था कि ये स्थायी होता है रेजोनेंस की वजह से, स्टेबल मॉलिक्यूल है, और अगर ये स्टेबल मॉलिक्यूल है, इसमें रेजोनेंस होती है, तो फिर ये H plus क्यों दे रहा है?
ये तो भाई ऑलरेडी स्टेबल है रेजोनेंस से, ये स्टेबल है तो इसको H plus देने की जरूरत क्या है, ये H plus क्यों देगा? तो हम जानते हैं यहाँ पर क्या होती है, रेजोनेंस होती है। तो हम इन दोनों की रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को कंपेयर करेंगे। क्या करेंगे, इसमें जो प्रभाव लगता है जिसकी वजह से ये अम्लीय प्रकृति शो करते हैं उसे बोलते हैं अनुनादी प्रभाव, रेजोनेंस इफेक्ट। इनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की वजह से ये ज़्यादा, ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये ज़्यादा स्टेबल हो जाता है। अभी बताते हैं हम कैसे। अगर हम इसके, इसके अनुनादी स्ट्रक्चर बनाए तो हम ऐसे बना सकते हैं, ठीक है। क्या होगा, हम जानते हैं ये लोन पेयर को क्या करता है, धक्का देता है रिंग के अंदर। जैसे ये रिंग के अंदर जाएंगे, कार्बन पांच बॉन्ड तो नहीं बना सकता, तो ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, कार्बन पर, यानी कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बन जाएगा। यहाँ पर तो आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और ये बन जाएगा double bond O H plus. क्या बन जाएगा, ओ एच प्लस, ठीक है। अब ये जो नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर नेगेटिव, ये मॉलिक्यूल कैसा था हमारा, न्यूट्रल था ना, तो ये भी तो न्यूट्रल ही है, पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, ठीक है। तो ये भी न्यूट्रल ही है। फिर ये क्या करेगा, चार्ज यहाँ जाएगा तो ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। और हम देख रहे हैं यहाँ पर ऑक्सीजन पर कैसा चार्ज आ गया है, पॉजिटिव चार्ज, और ऑक्सीजन एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, पॉजिटिव चार्ज आएगा तो ये इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ऑक्सीजन पर, और अब इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई ऑक्सीजन पर तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ से खींचेगा, कहाँ से खींचेगा भाई, H plus से, यहाँ से ही तो खींचेगा हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन। जब ये हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा तो यहाँ से H plus जो है वो उतनी ही आसानी से निकल जाएगा, यानी ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज जितना ज़्यादा होगा और जितना स्टेबल होगा पॉजिटिव चार्ज, ये क्या करेगा, उतना ही ज़्यादा H plus देगा। तो यहाँ पर ये बॉन्डिंग, ये इलेक्ट्रॉनों को मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाऊं, क्योंकि ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है तो ये क्या करेगा, हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेगा, और ये हाइड्रोजन कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, यानी इसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी और ये तो आसानी से H plus के फॉर्म में निकल जाएगा, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर स्टेबलाइज क्यों है, रेजोनेंस की वजह से, ये रेजोनेंस हो रही है यहाँ पर। तो क्या बनेगा हमारे पास, सॉरी, यहाँ पर है double bond O H plus, ठीक है, और ये आ गया नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर है डबल बॉन्ड। फिर क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट होगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास वापस से क्या, फिनॉल, ठीक है। ये तो था फिनॉल के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ये क्या है भाई, ये है फिनॉल के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, हिंदी में बोलते हैं इनको अनुनादी संरचनाएं हैं। ये क्या है, अनुनादी संरचनाएं हैं फिनॉल की, ठीक है। तो इसका मतलब जो फिनॉल है वो स्टेबल है। फिनॉल मॉलिक्यूल कैसा है, स्टेबल है। किसकी वजह से, रेजोनेंस की वजह से। यहाँ पर इसके बहुत सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं, ये लोन पेयर रेजोनेंस में है जिसकी वजह से फिनॉल स्टेबल होता है।
अब भाई क्या हुआ, ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आया, ये क्या कर देगा, H plus त्याग देगा, तो हमारे पास क्या बनेगा, फिनोक्साइड आयन। अब फिनोक्साइड आयन देख लेते हैं, क्या ये स्टेबल है या नहीं। फिनोक्साइड आयन बना तो क्या ये स्टेबल है या नहीं। ये स्टेबल तभी होगा अगर ये नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर रहेगा तो ये तुरंत रिएक्ट कर जाएगा। तो ये क्या कर जाएगा, तुरंत रिएक्ट कर जाएगा। और स्टेबल होने का मतलब क्या है, स्टेबल होने का मतलब है कि भाई चलो थोड़ा शांत है, इतना ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है, इसकी एनर्जी इतनी ज़्यादा नहीं है कि तुरंत ही जाके रिएक्ट कर ले। तो स्टेबल कैसे होगा, तो इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज जो है डीलोकलाइज होना चाहिए। डीलोकलाइज होना चाहिए मतलब बटना चाहिए कि इस पर ऑक्सीजन पर इकट्ठा नहीं रहना चाहिए। अगर इसके सर पर इकट्ठा रहेगा तो ये क्या कर जाएगा, रिएक्ट, रिएक्ट कर जाएगा, है ना, तुरंत। तो इसको क्या होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। यहाँ आपने पढ़ा होगा, क्या कहते हैं कि जो अम्ल होते हैं, जो अम्ल होते हैं उनसे हमें क्या प्राप्त होता है, कंजुगेट बेस प्राप्त होता है। तो हम कह सकते हैं ये अम्ल था, यहाँ से हमें ये क्या प्राप्त हुआ, कंजुगेट बेस। और जिसका कंजुगेट बेस जितना ज़्यादा स्थायी होगा, ये क्या है, कंजुगेट बेस, संयुग्मित क्षार है इसका। और संयुग्मित क्षार जितना ज़्यादा स्थायी होगा, अम्ल उतना ही ज़्यादा अम्लीय, अम्लीयता वाला होगा। यानी कि ये अगर स्टेबल होगा, ये नेगेटिव चार्ज, ऐसे तो ये नेगेटिव चार्ज तुरंत H plus से रिएक्ट कर लेगा और वापस OH बना लेगा, तो फिर ये एसिडिक बिहेवियर शो करेगा ही नहीं। क्या होना चाहिए कि ये नेगेटिव चार्ज जो है डिलोकलाइज होना चाहिए रिंग के अंदर, यानी बट जाना चाहिए किसी तरीके से, नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर कम हो जाना चाहिए, तो इसकी रिएक्टिविटी भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, यानी कि ये क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। देखते हैं फिनोक्साइड आयन की, देखते हैं कि क्या क्या रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती हैं। ये है हमारे पास फिनोक्साइड आयन, नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। क्या है हमारे पास यहाँ पर, नेगेटिव चार्ज है, तो ये क्या करेगा, नेगेटिव चार्ज को यहाँ पर देगा और ये वाला बॉन्ड क्या शिफ्ट हो जाएगा, <coughs> इधर शिफ्ट हो जाएगा। इसका मतलब इसकी भी बिल्कुल ऊपर वाले की तरह क्या बनेंगी, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगी, और ये क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड ओ। अब इस पर कोई नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा क्योंकि ये ऑक्सीजन दो ही बॉन्ड तो बनाता है नॉर्मली, नॉर्मल बने हुए हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ है, ये बॉन्ड यहाँ है, फिर क्या होगा, ये जो बॉन्ड है यहाँ शिफ्ट होगा, ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। फिर क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, बारी बारी से कार्बन कार्बन पर, हर कार्बन पर क्या जाएगा, बॉन्ड शिफ्ट होगा, ठीक है। तो ये हो गया, यहाँ पर ये बॉन्ड है, ये आ गया, यहाँ पर क्या आ गया, नेगेटिव चार्ज, और फाइनली हमारे पास क्या बन जाएगा, वापस से बन जाएगा हमारे पास फिनोक्साइड आयन बन जाएगा। यहाँ से क्या प्रदर्शित होता है कि ये जो ऑक्सीजन का नेगेटिव चार्ज आया है ऑक्सीजन के ऊपर, ये क्या है, इस डीलोकलाइज्ड है। कैसा है? डीलोकलाइज्ड है। कहाँ डीलोकलाइज हो रहा है? रिंग के अंदर डीलोकलाइज हो रहा है, कंजुगेशन में जा रहा है, विस्थानीकृत है, यानी कि ऑक्सीजन पर इकट्ठा नहीं है, इसलिए ऑक्सीजन की रिएक्टिविटी इतनी ज़्यादा नहीं है। तो होता क्या है कि ये जो फिनॉक्साइड आयन है, ओ माइनस आयन है, ये फिनॉल की तुलना में ज़्यादा स्टेबल होता है, फिनॉल की तुलना में ज़्यादा स्टेबल होता है। क्यों है भाई ज़्यादा स्टेबल? क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो स्टेबल तो ये भी है, स्टेबल तो ये भी है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, चार्ज सेपरेशन हो रहा है। चार्ज सेपरेशन मतलब दो दो चार्ज आ रहे हैं, एक नेगेटिव भी है और एक पॉजिटिव भी है, दो तरह के चार्ज आ रहे हैं। और यहाँ पर दो तरह के चार्जों का क्या हो रहा है, डिलोकलाइजेशन हो रहा है, जिसकी वजह से ये वाला जो स्ट्रक्चर है, यानी ये जो फिनॉल है, ये थोड़ा सा कम स्टेबल हो जाता है, थोड़ा सा कम स्टेबल हो जाता है इसकी कंपैरिजन में। यहाँ पर देखें तो ये वाला फॉर्म जो है बहुत ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि यहाँ पर भी डिलोकलाइजेशन हो रहा है, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, डिलोकलाइजेशन हो रहा है, ये भी डिलोकलाइजेशन हो रहा है नेगेटिव चार्ज का, लेकिन यहाँ पर एक ही तरह के चार्ज का डिलोकलाइजेशन हो रहा है, है ना। केवल नेगेटिव चार्ज ही तो घूम रहा है रिंग में, कोई पॉजिटिव चार्ज आया क्या? नहीं आया, है ना। तो इस वजह से यहाँ केवल एक ही चार्ज का डिलोकलाइजेशन हो रहा है और नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर बहुत ज़्यादा उपस्थित नहीं है, क्योंकि वो डिलोकलाइज हो रहा है तो इसकी रिएक्टिविटी क्या हो गई, कम हो गई, यानी कि ये स्टेबल हो गया। तो ये जो फिनोक्साइड आयन होता है ये फिनॉल की कंपैरिजन में क्या होता है, ज़्यादा स्टेबल होता है। और अगर ज़्यादा स्टेबल है तो बनेगा, ज़्यादा स्टेबल है इसके कंपैरिजन में ये ज़्यादा स्टेबल है तो ये ज़्यादा बनेगा, यानी कि ये जो हमने तीर लगाया है इधर से इधर, तो ये किसकी तरफ ज़्यादा रहेगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज़्यादा रहेगा। फॉरवर्ड मतलब आगे की ओर ज़्यादा रहेगा, क्योंकि ये ज़्यादा स्टेबल है तो ये वाला आयन ज़्यादा बनेगा और ओ माइनस आयन बनेगा, ज़्यादा स्टेबल है तो यहाँ से क्या निकालेगा, ये H plus निकालेगा, और H plus निकालेगा तो कैसी व्यवहार प्रदर्शित करेगा, अम्लीय व्यवहार। इसलिए फिनॉल जो होता है उसकी एसिडिक नेचर होती है, क्योंकि ये क्या बनाता है, फिनोक्साइड आयन बनाता है, और फिनोक्साइड आयन फिनॉल की तुलना में ज़्यादा स्टेबल है। क्यों स्टेबल है? क्योंकि इसका जो नेगेटिव चार्ज है वो डिलोकलाइज है, विस्थानीकृत होता है। ठीक है, तो नोट कीजिए, जल्दी से नोट कीजिए। समझ में आया फिनॉल की अम्लीय नेचर किसकी वजह से है? अनुनाद प्रभाव की वजह से है। ये इसको क्या बोलते हैं हम, अनुनाद प्रभाव बोलते हैं। ठीक है, बना लीजिए जल्दी से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, मिटा दूं, आगे चलते हैं।
तो हम क्या लिख सकते हैं? यहाँ हम लिख सकते हैं कि फिनॉल की अम्लीय नेचर किसकी वजह से है? फिनॉल की अम्लीय नेचर अनुनाद प्रभाव की वजह से है, रेजोनेंस इफेक्ट। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम कि फिनॉल के अनुनाद प्रभाव के कारण ऑक्सीजन के लोन पेयर वलय में क्या रहते हैं? विस्थानीकृत रहते हैं, डीलोकलाइज, विस्थानीकृत रहते हैं, जिससे जिससे ऑक्सीजन पर क्या आ जाता है? ऑक्सीजन पर धनात्मक आवेश आ जाता है, जो हाइड्रोजन OH बंध से इलेक्ट्रॉन खींचता है। अतः अतः यह प्रोटॉन त्याग कर, इसलिए ये क्या करता है? प्रोटॉन त्याग कर क्या प्रदर्शित करता है? अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित करता है। इसका मतलब फिनॉल क्या करता है? प्रोटॉन त्याग कर अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित करता है, क्योंकि इससे क्या बनता है? क्या बनता है हमारे पास? फिनॉक्साइड आयन बनता है। H plus त्यागने से क्या बनता है? फिनॉक्साइड आयन बनता है, फिनॉक्साइड आयन बनता है, जो कि क्या होता है? जो कि फिनॉल की तुलना में, जो कि फिनॉल की तुलना में अधिक स्थायी होता है, अधिक स्थायी होता है। किसकी वजह से? डिलोकलाइजेशन की वजह से, विस्थानीकृत होने की वजह से। जो नेगेटिव चार्ज है वो रिंग पर डिलोकलाइज हो जाता है, जबकि फिनॉल में दोनों चार्ज डिलोकलाइज हो रहे हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, इसलिए फिनॉल कम स्टेबल है और फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल है, क्योंकि एक ही तरह के चार्ज का डिलोकलाइजेशन हो रहा है। और जब नेगेटिव चार्ज का डिलोकलाइजेशन हो रहा है तो फिनोक्साइड आयन ज़्यादा बनेगा, और फिनोक्साइड आयन ज़्यादा बनेगा तो H plus ज़्यादा बाहर निकलेंगे, यानी कि इसकी acidic नेचर ज़्यादा होगी। किसके कंपैरिजन में? अल्कोहल के कंपैरिजन में, लेकिन कार्बोक्सिलिक अम्ल से कम। ठीक है, कार्बोक्सिलिक अम्ल से कम।
यहाँ हम लिख सकते हैं फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल क्यों है, अगर बहुत से बच्चों को याद ना रहे आगे फ्यूचर में, तो फिनोक्साइड आयन फिनोल की तुलना में अधिक स्थायी होता है, अधिक स्थायी होता है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, क्योंकि, क्योंकि इसमें केवल किसका, ऋणात्मक आवेश का, आवेश का विस्थानीकरण होता है। ठीक है, केवल कौन, नेगेटिव चार्ज डिलोकलाइज होता है, जबकि उसमें क्या होता है, जबकि फिनॉल में क्या होता है, विपरीत आवेशों का विक्षेपण होता है, जबकि, जबकि फिनॉल में क्या होता है, विपरीत आवेशों का विक्षेपण होता है। जैसा कि हमने अभी पीछे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स जो बनी थी उनमें हमने देखा था, है ना, कि जो फिनॉल था उसमें क्या हो रहा था, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज का विक्षेपण हो रहा था, डिलोकलाइजेशन हो रहा था, जबकि फिनोक्साइड आयन में केवल नेगेटिव चार्ज डिलोकलाइज कर रहा था, जिसकी वजह से फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल है, और जो ज़्यादा स्टेबल होगा वो ज़्यादा बनेगा, फिनोक्साइड आयन बनेगा तो अम्लीय प्रकृति को प्रदर्शित करेगा। ठीक है, तो जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे देखते हैं हम कि अगर इसकी अम्लीय प्रकृति पर सब्स्टिट्यूएंट का क्या प्रभाव पड़ता है, अगर हम इस पर कोई ग्रुप जोड़ दें तो उसका क्या इफेक्ट होगा। मिटा देते हैं, नोट कर लिया होगा। जल्दी से देखते हैं हम कि नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है हमारा कि फिनॉल की अम्लीय प्रकृति पर समूहों का प्रभाव, समूहों का प्रभाव, यानी कि अगर हम फिनॉल पर कोई समूह जोड़ दें तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा एसिडिक नेचर पर। ठीक है, देखते हैं भाई। ठीक है, तो हम दो पार्ट में देखेंगे, दो पार्ट में देखेंगे। पहला कि जब फिनॉल पर कैसे इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह उपस्थित हों, उपस्थित हों, ठीक है, कैसे? जब फिनॉल रिंग पर ऐसा कोई ग्रुप लगा हो जो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचता है। इलेक्ट्रॉन आकर्षी मतलब ऐसे ग्रुप जो अपनी ओर खींचते हैं, इलेक्ट्रॉन आकर्षी ग्रुप को बोलते हैं इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। कैसे ग्रुप है ये? कैसे ग्रुप होंगे? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, यानी रिंग से इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचेंगे। कौन से प्रभाव के द्वारा? इनका कौन सा प्रभाव होता है? इनको क्या बोलते हैं? इनको माइनस आई या माइनस एम ग्रुप भी बोलते हैं, माइनस एम ग्रुप भी कहते हैं, माइनस आई या माइनस एम ग्रुप भी कहते हैं। I hope आप लोगों ने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा माइनस आई और minus I M effect. Minus I क्या होता है कि जब कोई विद्युत ऋणात्मक परमाणु जुड़ा हो बेंजीन रिंग से तो वो क्या करेगा? इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा। और माइनस एम इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचेगा, लेकिन कैसे? रेजोनेंस के थ्रू। तो रेजोनेंस के थ्रू जब कोई ग्रुप अपनी तरफ इलेक्ट्रॉनों को खींचता है तो उसको माइनस एम इफेक्ट बोलते हैं, मेसोमेरिक प्रभाव। और कोई विद्युत ऋणात्मकता की वजह से इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? माइनस आई इफेक्ट। तो क्या होता है कि जब कोई माइनस आई इफेक्ट वाला ग्रुप या कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप फिनॉल पर अटैच हो तो क्या होगा? तो क्या होगा? इन्हें कहते हैं, तो क्या होगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन आकर्षी ग्रुप होते हैं, इनके द्वारा, इनके, इनके कारण क्या होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग समूह यानी इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूहों के कारण, कारण अम्लीयता बढ़ जाती है। अम्लीयता क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि भाई फिनोक्साइड आयन अभी अभी तो देखा था, उसमें क्या हो रहा था, नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा डिलोकलाइज होगा, यानी कि जितना कम ऑक्सीजन पर उपस्थित होगा नेगेटिव चार्ज उतना ही ज्यादा स्टेबल, क्योंकि जितना कम ऑक्सीजन पर चार्ज होगा उतना ही कम वो रिएक्टिव होगा, है ना, इतना ही कम उसकी रिएक्टिविटी होगी, और रिएक्टिविटी कम होगी तो वो स्टेबल होगा, है ना। तो अगर माइनस आई वाला ग्रुप लगा दें तो वो क्या करेंगे, और भी ज्यादा खींचेंगे नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ, और अपनी तरफ नेगेटिव चार्ज को खींचेंगे तो फिर क्या होगा, ओ माइनस जो होगा, जो हमारा फिनोक्साइड आयन होगा, वो और भी ज़्यादा स्थायी हो जाएगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो एसिडिटी होती है यानी अम्लीयता होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट, यानी कि माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट जितना ज़्यादा होगा, चार्ज को जितना ज़्यादा वो अपनी तरफ खींचेंगे, उसकी अम्लीयता क्या होगी, उतनी ही ज़्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे भी यह है फिनॉल है हमारे पास, ठीक है, ओ एच, मान लो यहाँ पर कोई एक ग्रुप लगा हुआ है, कैसा है ये, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, यानी इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है। तो क्या करेगा ये, क्या करेगा, जैसे ही ये फिनोक्साइड आयन बनाएगा, यहाँ पर क्या बनेगा? ओ माइनस एक्स और यहाँ पर क्या होगा? H plus बाहर निकलेगा। तो क्या होगा? ये X क्या करेगा? इस नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ़ खींचेगा। क्या करेगा? इस नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ़ खींचेगा। कौन से दो इफ़ेक्ट की वजह से? माइनस आई और माइनस एम इफ़ेक्ट की वजह से। ठीक है? तो क्या होगा? जितना ज़्यादा ये नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ़ खींचेगा, एक तो रिंग खींच रही है, ऊपर से ये ग्रुप जो लगा हुआ है रिंग पे, और ज़्यादा इसके सक्शन प्रोसेस को बढ़ा रहा है, यानी कि ये नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ़ खींच रहा है बहुत ज़्यादा तो नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर रहेगा ही नहीं और रहेगा ही नहीं तो ये क्या होगा? स्टेबल रहेगा और ये स्टेबल रहेगा तो उतना ही ज़्यादा बनेगा, ये जितना ज़्यादा स्टेबल होगा उतना ही ज़्यादा बनेगा और उतना ही ज़्यादा H plus निकलेगा, यानी एसिडिक करेक्टर जो है वो बढ़ जाएगा, यानी एसिडिटी बढ़ जाएगी, ठीक है। और दूसरा, दूसरे तरह के क्या होते हैं कि जब जब फिनॉल पर क्या हो, जब फिनॉल पर क्या हो, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन देने वाले देने वाले, इनको बोला जाता है इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग समूह उपस्थित हो। यानी कि जब क्या उपस्थित हो, जब फिनॉल पर ऐसे ग्रुप उपस्थित हो जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहे हैं। अच्छा, एक बात और याद रखना कि ये जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं, अगर ये ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर जुड़े हुए हैं तो इनका प्रभाव ज्यादा होता है। ये पॉइंट को मैं यहाँ लिख देती हूँ कि यदि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कहां पर, ऑर्थो या पैरा स्थिति पर होते हैं, होते हैं तो इनका प्रभाव ज्यादा होता है। यानी कि अगर मेटा पोजीशन पर उपस्थित होंगे तो क्या होगा, माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट दोनों ही बहुत कम लगेंगे, है ना। लेकिन अगर ऑर्थो यानी कि ऑर्थो या पैरा स्थिति पर होंगे तो इफेक्ट जो होगा वो उतना ही ज्यादा लगेगा, यानी उतना ही ज्यादा एसिडिक नेचर आएगा, ठीक है। ये कैसे है, कुछ एग्जांपल से समझ लेंगे हम आगे। अब यहाँ देखते हैं कि जब फिनॉल पर क्या हो, इलेक्ट्रॉन देने वाले यानी कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग समूह उपस्थित हो तो क्या होगा, इनको क्या कहते हैं, इस तरह के जो समूह है इनको क्या कहते हैं, ये इलेक्ट्रॉन रिलीज बोल कर रहे हैं तो ये क्या करते हैं, प्लस आई या इनको प्लस एम समूह भी कहते हैं। इनको क्या कहते हैं, जैसे ये माइनस आई और माइनस एम ग्रुप होते हैं, ऐसे ये प्लस आई और प्लस एम ग्रुप होते हैं। यानी कि अगर रेजोनेंस के थ्रू इलेक्ट्रॉन दे रहा है रिंग में या फिर लोन पेयर के थ्रू, इंडक्टिव इफेक्ट के थ्रू इलेक्ट्रॉन दे रहा है रिंग में, तो क्या होंगे ऐसे ग्रुप, ऐसे ग्रुप को कहते हैं माइनस आई और माइनस एम ग्रुप। अब ये क्या करेंगे, हमें तो ये चाहिए कि नेगेटिव चार्ज जो है वो कम रहे ऑक्सीजन पर, उससे खींच लें हम नेगेटिव चार्ज को। और ये ग्रुप क्या करेंगे, ये तो नेगेटिव चार्ज को बढ़ाएंगे, यानी कि जो नेगेटिव चार्ज है पहले से ही ऑक्सीजन पर मौजूद है, अपने इलेक्ट्रॉन दे देकर धक्का मार मार के उसके नेगेटिव चार्ज को और ज़्यादा बढ़ाएंगे। और अगर नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगा, अस्थायी हो जाएगा। अस्थायी क्यों हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव चार्ज बहुत हो गया और बहुत हो गया तो तुरंत रिएक्ट कर जाएगा एच प्लस के साथ और वापस से क्या बना लेगा, फिनोल बना लेगा, है ना।
Phenol बना लेगा तो फिर अम्लीय नेचर बची कहाँ? H plus तो रहे ही नहीं, क्योंकि H plus के साथ तो तुरंत जैसे टूटा तुरंत रिएक्ट कर गया, तो H plus तो रहे ही नहीं माध्यम में, तो अम्लीय नेचर क्या हो गई? कम हो गई। यानी कि इस तरह के जो ग्रुप होते हैं वो अम्लीयता को क्या कर देते हैं? घटा देते हैं। यानी कि इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के कारण अम्लीयता क्या हो जाती है? अम्लीयता घट जाती है। ये डिक्रीज कर देते हैं एसिडिटी को, अम्लीयता घट जाती है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो एसिडिटी होती है, अम्लीयता होती है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके? प्लस आई और प्लस एम इफेक्ट के। जितना ज़्यादा ग्रुप लगे होंगे प्लस आई और प्लस एम इफेक्ट वाले, अम्लीयता उतनी ही कम होगी। और ये प्रभाव भी वही, अगर ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर लगे हुए हैं तो अम्लीयता और भी ज़्यादा कम हो जाएगी, और मेटा पोजीशन पर लगे हो तो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, है ना, सेम केस है, ठीक है। तो इस तरह से जो ग्रुप होते हैं वो फिनॉल की अम्लीयता को घटा या बढ़ा सकते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होंगे तो अम्लीयता को बढ़ाएंगे, और अगर इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप होंगे तो अम्लीयता को घटाएंगे। जैसा कि जल्दी से नोट कीजिए, फिर एक एग्जाम्पल से देख लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, जल्दी से देखते हैं आगे। देखते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं इनका क्या मतलब था, ठीक है। मान लो हमारे पास ये दिए हैं, अब मैं पूछूं, ये कुछ दिए गए हैं हमारे पास phenols, अब मैं पूछूं अम्लीयता का ऑर्डर बताओ, किसका अम्लीयता का ऑर्डर बताओ, एसिडिटी ऑर्डर बताओ भाई, एसिडिटी ऑर्डर। तो हम जानते हैं कि जो NO2 है, NO2 है, NO2 है, कैसे ग्रुप है? Minus I, sorry electron withdrawing group है। कैसा है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। ये दोनों तरह के इफेक्ट लगाएगा, माइनस आई भी लगाएगा और माइनस एम भी लगाएगा। ये क्या करेगा यहाँ पर, यहाँ पर ये कहाँ पर मौजूद है? मेटा पोजीशन पर मौजूद है। यहाँ पोजीशन देखना इसकी क्या है, मेटा पोजीशन पर है। तो यहाँ पर ये क्या लगाएगा? माइनस आई लगाएगा केवल। यहाँ पर ये कौन सी पोजीशन पर है? मेटा पोजीशन पर है। और मेटा पोजीशन पर रहेगा तो ये केवल क्या लगाएगा? माइनस आई लगाएगा, माइनस एम नहीं लगा पाएगा, ठीक है।
यहाँ पर देखें, ये माइनस आई भी लगाएगा और माइनस एम भी लगाएगा, दोनों तरह के इफेक्ट हैं। जबकि ये कैसा ग्रुप लगाएगा, प्लस आई और प्लस एच, प्लस एच मतलब हाइपर कंजुगेशन। ये कैसा करेगा, प्लस आई और प्लस एच। अभी अभी हमने देखा था जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, जितना ज्यादा माइनस आई इफेक्ट, उसकी एसिडिटी उतनी ही ज्यादा। तो मैं अगर इसको नंबर दे दूं वन टू थ्री और फोर, तो भाई सबसे ज्यादा है ये तो पक्का है कि सबसे कम एसिडिक कौन होगा, चौथा वाला। चौथा वाला तो भाई क्या होगा, सबसे कम होगा। क्यों होगा, क्योंकि इस पर कैसा ग्रुप लगा हुआ है, प्लस आई इफेक्ट वाला, जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाएगा ऑक्सीजन पर, और बढ़ाएगा तो क्या होगा, ओ माइनस आयन अनस्टेबल हो जाएगा, और अनस्टेबल हो जाएगा तो एसिडिटी कम हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है तो इसकी तो सबसे कम होगी। बाकी बचे इन तीनों में, तो इन तीनों में देखें, पहले इन दोनों की कंपैरिजन करते हैं क्योंकि इनमें दो दो इफेक्ट है, minus I minus M minus I minus M, ठीक है। तो कौन ज्यादा एसिडिक होगा, ये वाला या ये वाला? यहाँ पर क्या है, माइनस आई और माइनस एम दोनों है, यहाँ पर भी माइनस आई और माइनस एम दोनों है, लेकिन जो माइनस आई इफेक्ट होता है वो डिस्टेंस पर डिपेंड करता है, यानी जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ता जाता है माइनस आई इफेक्ट क्या होता जाता है, कम होता जाता है। इसका मतलब यहाँ पर डिस्टेंस कम है, यहाँ पर डिस्टेंस ज्यादा है OH ग्रुप से, तो यहाँ पर माइनस आई इफेक्ट क्या होगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा। माइनस एम इफेक्ट का डिस्टेंस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है ना, डिस्टेंस से कोई फर्क नहीं पड़ता माइनस एम इफेक्ट पर, ये जितना यहाँ पर था उतना ही यहाँ पर रहेगा। लेकिन दूसरा इफेक्ट, ये वाला इफेक्ट यहाँ पर ज्यादा है और यहाँ पर क्या हो गया है, कम हो गया है डिस्टेंस की वजह से। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन होगा, सबसे ज्यादा तो होगा फर्स्ट, उसके बाद कौन आएगा, थर्ड, कौन आएगा, थर्ड, उसके बाद आएगा सेकंड, और सबसे लास्ट में कौन आएगा, फोर्थ। क्योंकि यहाँ पर दो दो इफेक्ट है ना, भले ही माइनस आई कम हो गया है इसकी तुलना में, लेकिन इससे तो ज्यादा ही है। इससे ज्यादा क्यों है, क्योंकि यहाँ पर केवल माइनस आई है और यहाँ पर तो माइनस एम भी है, यहाँ दो दो इफेक्ट है, इसका केवल एक ही इफेक्ट है, तो ये इससे ज्यादा एसिडिक है, ये इससे ज्यादा एसिडिक है। तो ऑर्डर क्या हो जाएगा, first, third, second and fourth. तो इस तरह से हम एसिडिटी डिसाइड करते हैं। और एग्जाम्पल लें कि अगर ऐसा हो, ठीक है, अगर ऐसा हो, यहाँ पर लगा हुआ है NH2 group, ठीक है, यहाँ पर लगा हुआ है Cl group, CS3 group, ठीक है, और एक है हमारे पास NO2 group, और यहाँ पर है NH2 group. ठीक है भाई, ऑर्डर बताना है एसिडिटी का, किसका? एसिडिटी का ऑर्डर बताना है। ये ए, ये बी, ये सी, ये डी और ये हो गया ई। ठीक है, A B C D E. बता दो भाई, NH2 nitrogen के पास क्या होते हैं? लोन पेयर हैं, और लोन पेयर है तो ये क्या करेगा? लोन पेयर को रिंग में देगा, और रिंग में देगा तो इसका मतलब रिंग, ये जो रिंग को इलेक्ट्रॉन दे रहा है, इसका मतलब ये कैसा ग्रुप है? इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, प्लस आई ग्रुप और प्लस एम ग्रुप है। कैसा ग्रुप है? प्लस आई और प्लस एम। कैसा इफेक्ट लगाएगा ये? प्लस आई लगाएगा प्लस एम दे रहा है इलेक्ट्रॉन। ठीक है, प्लस आई नहीं लगाएगा, सॉरी माइनस आई लगाएगा, लेकिन प्लस एम लगाएगा, क्योंकि नाइट्रोजन तो विद्युत ऋणात्मक है, लेकिन माइनस एम डोमिनेट कर जाता है। यहाँ पर कौन डोमिनेट करेगा? सॉरी प्लस एम, यहाँ पर कौन डोमिनेट करेगा? माइनस आई से ज्यादा डोमिनेट करेगा प्लस एम, यानी कि इलेक्ट्रॉन दे ज्यादा रहा है रिंग के अंदर, और दे रहा है तो इसका मतलब क्या करेगा? एसिडिटी को कम करेगा। यहाँ पर कौन है? सी एल। सी एल कैसा ग्रुप है? माइनस आई और प्लस एम, दो तरह के इफेक्ट लगाता है, लेकिन सी एल के केस में कौन ज्यादा डोमिनेट करता है? माइनस आई डोमिनेट करता है प्लस एम से। भाई ये क्यों मैं बता रही हूँ माइनस आई प्लस एम, इसके लिए तो तुमको जीओसी पढ़नी पड़ेगी। ठीक है, कभी ट्वेल्थ में पढ़ी हो अगर तुम लोगों ने जीओसी तो समझ रहे होंगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ। अगर जीओसी कभी नहीं पढ़ी तो पढ़नी पड़ेगी, तब जाके तुमको ये समझ में आएंगे ये सारी चीज़ें। ठीक है, सी एच थ्री देखें तो प्लस आई और प्लस एच, यानी हाइपर कंजुगेशन और प्लस आई इफेक्ट लगा रहा है। ये क्या करता है? ये माइनस आई और माइनस एम दोनों तरह के इफेक्ट लगाता है। और यहाँ पर ये क्या करेगा? केवल ये केवल क्या लगाएगा? माइनस आई इफेक्ट लगाएगा। केवल क्या लगाएगा? माइनस आई इफेक्ट लगाएगा। ठीक है, तो एसिडिटी ऑर्डर बता दो भाई, एसिडिटी का ऑर्डर बता दो। ये तुम लोगों के लिए होमवर्क है। अब सब कुछ मैंने बता दिया है, ग्रुप के इफेक्ट भी लिख दिए हैं, अब इसको तुम्हें करना है। ठीक है, अगर नहीं कर पाओ तो कमेंट सेक्शन में बताना कि नहीं कर पाए भाई, तो फिर मैं बताऊंगी। ये तुम लोगों के लिए होमवर्क है। इफेक्ट मैंने सारे लिख दिए हैं किसका क्या इफेक्ट होगा, और तुम जानते हो जिसका माइनस आई और माइनस एम इफेक्ट ज्यादा होगा वो ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, है ना, और जिसका प्लस एम इफेक्ट ज्यादा होगा, तो चलो एक चीज मैं बता दे रही हूँ, बाकी आप तुम लिख लेना। सबसे ज्यादा एसिडिक होगा डी और सबसे कम एसिडिक होगा ए। सबसे कम एसिडिक कौन है? ए। सबसे ज्यादा एसिडिक होगा डी, और बाकी के ऑर्डर तुमको लगाने हैं। ये तुम लोगों के लिए होमवर्क है। ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.